Chanakya की एक बहुत ही फेमस लाइन है कि दूसरों की गलती से सीखो। यदि आप खुद की गलती से सीखने जाओगे तो आपकी पूरी लाइफ कम पड़ जाएगी, बट आप सीख नहीं पाओगे। तो यहाँ पे कहने का क्या मतलब, यदि आपकी ये थिंकिंग है कि मैं गलती करके सीखूंगा फिर धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव करूंगा, तो इस केस में क्या होगा कि आपकी पूरी लाइफ कम पड़ जाएगी, आप फिर भी सीख नहीं पाओगे सही से और आपके सक्सेस के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे। आपको क्या करना चाहिए, आपको दूसरों की गलती से सीखना चाहिए। मतलब जिन लोगों जो चीज़ आप करना चाहते हो, आप ये देखो कि उस फील्ड में कोई ऐसा है जिसने वो चीज़ पहले से ही कर रखी है। आपको जस्ट क्या करना है कि उसको फॉलो करना है। सपोज आप वेल्दी बनना चाहते हो, यदि आपकी थिंकिंग है कि मैं खुद से सब चीज़ करूँगा, पैसे कमाऊँगा, उसको Invest करूँगा और धीरे धीरे करके अमीर बनूंगा, यदि आप इस स्ट्रेटजी से जाओगे तो आपकी पूरी लाइफ निकल जाएगी, आप कभी भी वेल्दी नहीं बन पाओगे। क्या करना पड़ेगा, जो ऑलरेडी वेल्दी बन चुके हैं, suppose example of Warren Buffett, तो आप वॉरेन बफे से सीख सकते हो कि क्या मिस्टेक न करें जिसके थ्रू हम भी वेल्दी बन सकते हैं। कहाँ Invest करें, कैसे Invest करें, कैसे रिस्क को मिनिमाइज करें, कैसे अपने आप को ग्रो करें। यदि ये दूसरा एग्जाम्पल मैं दूँ, आप अगर किसी को बल्ब बनाना है तो यदि फिर से बल्ब बनाने की जीरो से कोशिश करेगा तो उसकी पूरी लाइफ निकल जाएगी, बल्ब नहीं बन पाएगा। थॉमस अल्वा एडिसन ने ऑलरेडी एक ब्लूप्रिंट, एक पाथ दे दिया है कि बल्ब कैसे बनाना है, तो उस पाथ, उस ब्लूप्रिंट का यूज़ करके बल्ब इजीली बनाया जा सकता है। आज ही से आपको अपना ब्लूप्रिंट, आपको अपना पाथ चेंज करना पड़ेगा। कुछ सक्सेसफुल पीपल है उनके बारे में पढ़ना पड़ेगा, उन्होंने क्या क्या प्रॉब्लम फेस की, कैसे उन्होंने अपने आप को इम्प्रूव करते करते कैसे आज उन्होंने वेल्थ क्रिएशन किया। आपको उनकी गलतियों से सीखना पड़ेगा।